जमीन घोटाले में ईडी ने Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren से पूछताछ के लिए सातवीं और आखिरी बार समन भेजा है। अपनी गिरफ्तारी की आशंका खुद hemant soren जताते रहे हैं। ऐसे में अगर उनकी गिरफ्तारी हुई तो वो अपनी पत्नी Kalpana Soren को Jharkhand का CM बना सकते हैं। यही वजह है कि गांडेय के विधायक सरफराज अहमद ने इस्तीफा दे दिया है। इसी सीट पर चुनाव लड़ाकर Kalpana Soren को विधानसभा भेजने की तैयारी की जा रही है। गोंडा से बीजेपी के तेज तर्रार सांसद निशिकांत दुबे के मैसेज ने इस रहस्य से पर्दा हटा दिया है। दुबे ने एक्स पर लिखा कि सरफराज अहमद ने विधानसभा से इस्तीफा दे दिया है। अब hemant soren मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे और Jharkhand की अगली मुख्यमंत्री उनकी पत्नी Kalpana Soren होंगी। jmm ने ये रणनीति बनाई है कि गांडेय सीट से hemant soren की पत्नी Kalpana Soren चुनाव लड़ेंगी। अगर hemant soren की गिरफ्तारी होती है तो तुरंत Kalpana Soren को पार्टी CM घोषित कर देगी। विधानसभा का सदस्य बने बगैर कल्पना CM बनती हैं तो उन्हें छह महीने के अंदर चुनाव लड़कर जीतने की बाध्यता होगी। राजनीतिक मामलों के जानकारों का कहना है कि इसी रणनीति के तहत सरफराज अहमद से पार्टी ने इस्तीफा कराया है। उनका इस्तीफा 31 दिसंबर 2023 के प्रभाव से स्वीकृत हुआ है। राजनीति संभावनाओं का खेल है, इसीलिए संकट में पड़ने से पहले ही मुख्यमंत्री सोरेन ने नई संभावनाएं तलाश ली हैं। हेमंत बिहार के राबड़ी देवी की तर्ज पर अपनी धर्मपत्नी Kalpana Soren को CM बनाने का दांव चलने वाले हैं। इससे सत्ता और संगठन दोनों पर hemant soren की पकड़ कायम रहेगी। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।